नमस्कार। झारखंड विधानसभा चुनाव 2024 में सिल्ली विधानसभा सीट पर कड़ी टक्कर होने को है। आजसू पार्टी के सुदेश महतो और जेएमएम से अमित महतो जहां मैदान में हैं, वहीं टाइगर जयराम महतो की पार्टी से देवेंद्र नाथ महतो भी इस क्षेत्र से चुनाव लड़ने जा रहे हैं। सुदेश महतो सिल्ली सीट से पांचवीं बार जीतने के लिए चुनाव लड़ने की तैयारी में जुटे हुए हैं। चुनाव आयोग ने सिल्ली विधानसभा सीट में चुनाव के लिए 20 नवंबर यानी कि दूसरे चरण में मतदान की घोषणा की है। इस बार पुराने मतभेदों को भुलाकर झारखंड विधानसभा चुनाव 2024 में आजसू पार्टी और बीजेपी के बीच तालमेल है। बीजेपी के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से आजसू पार्टी प्रमुख सुदेश महतो के बीच कई दौरों की बातचीत होने के पश्चात ही यह निर्णय लिया गया था कि पूरे राज्य में मिलकर चुनाव लड़ना है। एक बार फिर से आजसू पार्टी प्रमुख सुदेश महतो अपने परंपरागत सिल्ली विधानसभा सीट से चुनाव मैदान में उतरने को तैयार हैं। सुदेश महतो सिल्ली विधानसभा सीट से चार बार चुनाव जीत चुके हैं और अब पांचवीं बार जीत हासिल करने के लिए मैदान में उतर रहे हैं। इस वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव के दौरान रांची लोकसभा सीट के सिल्ली विधानसभा क्षेत्र में जयराम महतो की पार्टी के उम्मीदवार देवेंद्र नाथ महतो ने कड़ी टक्कर दी थी। देवेंद्र नाथ महतो लगातार सिल्ली विधानसभा क्षेत्र के विभिन्न कार्यक्रमों में हिस्सा ले रहे हैं। इस बीच जयराम महतो की पार्टी में कई तरह के मतभेद उत्पन्न होने की भी खबरें मिल रही थी। राजनीतिक गलियारों में यह चर्चा भी थी कि देवेंद्र नाथ महतो को जयराम महतो ईचागढ़ सीट से चुनावी मैदान में उतारना चाहते थे। ऐसा होने पर सुदेश महतो के लिए यह चुनौती बहुत ही कमज़ोर नजर आती, लेकिन अंततः देवेंद्र नाथ महतो को सिल्ली से ही चुनाव के लिए तैयार किया गया। लोकसभा से चुनाव लड़ने वाले छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो अब विधानसभा चुनाव की तैयारी में भी काफ़ी जोर शोर से तैयारियों में जुट चुके हैं। सिल्ली विधानसभा क्षेत्र में उन्होंने न्याय अधिकार और झारखंड नवनिर्माण यात्रा निकालकर स्थानीय लोगों से संपर्क किया है। देवेंद्र नाथ महतो लगातार गांव-गांव और टोलों में भ्रमण कर रहे हैं, जहां वे लोगों से मिलकर वोट की अपील कर रहे हैं और झारखंड को न्याय दिलाने की मांग कर रहे हैं। लोकसभा चुनाव में जेल में रहने के बावजूद उन्होंने जहां ढाई लाख वोट प्राप्त किए थे, इससे उनका उत्साह और बढ़ गया है। इस बार वे सिल्ली विधानसभा से अपना किस्मत आजमा रहे हैं और उनके खिलाफ मुकाबला भी काफ़ी दिलचस्प नज़र आ रहा है।
सुदेश महतो जो लंबे समय से इस क्षेत्र में काबिज रहे हैं और वहीं दूसरी ओर पूर्व विधायक अमित महतो भी चुनावी मैदान में हैं। ऐसे में चुनाव त्रिकोणीय और काफ़ी रोमांचकारी होने को है। संभावना जताई जा रही है कि तीनों उम्मीदवार सुदेश महतो, अमित महतो और देवेंद्र नाथ महतो स्थानीय मतदाताओं का विश्वास जीतने की पूरी कोशिश करेंगे। इसके अलावा मदन नामक एक सहयोगी भी चुनावी रण में शामिल है, जिससे सिल्ली सीट पूरे झारखंड का हॉट सीटों में से एक बन चुका है। इस बार विधानसभा चुनाव में महागठबंधन दल के घटक दल कांग्रेस पार्टी भी सिल्ली सीट पर अपना दावा कर रही थी। चर्चा थी कि कांग्रेस पार्टी के अनुसार सिल्ली सीट के लिए झारखंड मुक्ति मोर्चा के पास कोई मजबूत कैंडिडेट नहीं है। यही कारण था कि कांग्रेस महतो फैक्टर को ध्यान में रखते हुए सिल्ली में अपना कैंडिडेट देना चाहती थी। कांग्रेस पार्टी की ओर से रांची जिला ग्रामीण कांग्रेस के अध्यक्ष राकेश किरण दावेदार के तौर पर दिख रहे थे। साथ ही नागेंद्र दास गोस्वामी, राजू महतो, जितेंद्र महतो जैसे कई नेता भी दावेदारी पेश कर रहे थे। हालांकि सिल्ली सीट पर झारखंड मुक्ति मोर्चा की हमेशा से दावेदारी रही है। पहले जहां अमित महतो ने यहां से जीत हासिल की थी, तो वहीं उनके पश्चात उनकी पत्नी सीमा महतो ने सिल्ली से जीत हासिल कर झारखंड मुक्ति मोर्चा के खाते में यह सीट दी थी। हालांकि वर्ष 2019 में सुदेश महतो ने एक बार फिर से बाजी मारते हुए सीमा महतो को चुनावी रण में हराया था। राजनीतिक गलियारों में इस बात की भी चर्चा है कि देवेंद्र नाथ महतो जयराम महतो से मतभेद होने के कारण जेएमएम के कुछ वरिष्ठ नेताओं के संपर्क में भी थे और पार्टी उन्हें उम्मीदवार बनाने पर विचार कर रही थी, परंतु समय रहते देवेंद्र नाथ महतो ने तमाम अफवाहों का खंडन करते हुए जेकेएलएम पार्टी से ही चुनाव लड़ना तय किया। इस बार जयराम महतो की पार्टी झारखंड लोकतांत्रिक क्रांति मोर्चा सिल्ली का खेल काफ़ी हद तक बिगाड़ भी सकती है। इस स्थिति को ध्यान में रखते हुए आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो ने दो जगह से चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी है। पिछले vidhansabha chunaav 2019 की बात करें तो आजसू पार्टी के प्रत्याशी सुदेश महतो ने जहां तिरासी हज़ार सात सौ वोट लाकर जीत हासिल की थी, जबकि दूसरे स्थान पर झारखंड मुक्ति मोर्चा की सीमा देवी रही, जिन्होंने तिरसठ हज़ार पाँच सौ पाँच वोट प्राप्त किए थे। वर्ष 2014 में झारखंड मुक्ति मोर्चा ने सुदेश महतो को इस सीट से हराया था। इस सीट से अमित महतो ने सुदेश महतो को हराकर सभी को चौंका दिया था। अमित कुमार महतो ने उनासी हज़ार सात सौ सैंतालीस वोट लाकर सुदेश महतो को हराया था, जिसमें सुदेश महतो को मात्र पचास हज़ार सात वोट मिले थे।
बात करें लोकसभा चुनाव 2024 की, तो जयराम महतो की पार्टी के उम्मीदवार देवेंद्र नाथ महतो ने जेल में रहते हुए भी जनता का काफ़ी सपोर्ट देखने को मिला था। इस चुनाव में जहां बीजेपी प्रत्याशी को इस क्षेत्र से कुल सत्तावन हज़ार वोट मिले थे, वहीं देवेंद्र नाथ महतो को उनचास हज़ार से अधिक वोट प्राप्त हुए थे, जबकि कांग्रेस के यशस्विनी सहाय को केवल पैंतीस हज़ार वोट मिले थे। बात करें सिल्ली विधानसभा की, तो इस क्षेत्र में पाँच बार कांग्रेस, चार बार आजसू और तीन बार सीपीएम को जीत मिली है। सिल्ली विधानसभा सीट पर कांग्रेस को वर्ष उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ पचासी और उन्नीस सौ पंचानवे में जीत मिली है, जबकि सीपीआई को उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी और उन्नीस सौ नब्बे में जीत मिली है। आजसू पार्टी सुप्रीमो सुदेश महतो को वर्ष 2000, 2005, 2009 और 2019 में इस क्षेत्र से जीत मिली है। आपको आज का यह वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स के माध्यम से अपने विचार तथा सुझाव हमसे ज़रूर साझा करें। धन्यवाद।